Latest updates के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
ना जाने किस जन्म में मैंने क्या गलती की होगी that I fell in love with someone जिसकी दिलचस्पी मुझ में कम, जहर में ज्यादा है।
जहर में है तभी तो तुम में है जाने मन।
अच्छा, तो मैं जहर हूँ?
पता है, प्यार की तरह पहले जहर भी नशा देता है और फिर धीरे धीरे जान ले लेता है।
फिर तो तुम्हारा कहना बिल्कुल ठीक है, क्योंकि मैं भी।
Don't be so angry Devika. आखिर मेरी गुस्ताखी सिर्फ इतनी है ना कि मैं ये भूल गया कि आज तुम्हारी कौन सी वाली माँ की सालगिरह है।
इसके बावजूद कि ये बात तुम्हें दो बार बता चुकी हूँ।
एक बार और सही बता दो, कौन सी माँ की सालगिरह है?
And how do I trust कि इस बार तुम एक कान से सुनकर दूसरे से निकालना दोगे?
ये देखो, कान बंद कर दिया। अब तो बता दो, बड़ी माँ या छोटी माँ?
आज मेरा जन्मदिन है और मुझे लिली पसंद है।
लिली, तुम्हारे दिल को वही क्यों बाधा है जिससे मुझे नफरत होती है?
यही सवाल तो मेरे दिल में भी उठ सकता है कि तुम्हें वही चीज अजीज क्यों है जिसके लिए मेरे दिल में कोई जगह नहीं।
तुम्हारा दिल, तुम्हारी सालगिरह, तुम्हारा ये, तुम्हारा वो, सारी जिंदगी तुम्हारे मुताबिक जी डाली।
तो मत जियो। किसी ने हाथ जोड़ के ये इल्तिजा नहीं की थी कि अमानत भी हमें छोड़ के मत जाइए, अगर आप चली गई तो हमारा क्या होगा।
एहसान फरामोश।
कौन किसके एहसानों के तले दबा है ये दुनिया जानती है।
अब एक एहसान और कर भी दो, ये बता दो कि तुम्हारी दो माँ क्यों है?
बताओ तुम, तुम्हारी मुझ में भी कोई दिलचस्पी है या नहीं?
बताओ।
बताओ। अरे अरे अरे, ये क्या कर रहे हो?
बताओ। अरे बताने दो। अरे,
वो अभी कोई हादसा हो जाता तो?
हो जाए ना हादसा। अरे देविका, कम ऑन देविका, परछाई बन जाएंगे।
देखते हैं तुम कहाँ तक आते हो।
इतने साल तुम्हारी परछाई बन के बिता दिए, क्या ये दिन देखने के लिए?
तुम ही मेरे पैसे नाम शोहरत के साये में जीना चाहती थी।
<laughs> नाम पैसा शोहरत रहा कहाँ तराना? वक्त का तराना बदल चुका है। इतने साल सिर्फ अपने साथ दिया करते हैं तराना।
अपनों की अपनी मंशा कहीं छुपी तो नहीं। क्या गला पाया है सहगल ने।
सुरैया के सामने कुछ भी नहीं।
सुरैया, उसे लोग कैसे सहते पता नहीं।
ऐसी बेमानी अदाकारों की बदौलत ही आज तुम्हारे पास काम ही नहीं है तराना। सुरैया का ही रिकॉर्ड बचेगा।
अगर कहने से दिल की तमन्ना पूरी हो जाती तो जिंदगी कितनी आसान हो जाती है ना।
सभी तैयारियां हो चुकी हैं, आप एक नजर देख लेती तो।
मैं आती हूँ,
जी
ए रघुबीर रुक, जरा सुरैया का रिकॉर्ड लगा।
आप चलिए, मैं आती हूँ।
जी।
कितनी बार कहा है इज्जत से बात करना सीखो।
नौकर से और किस तरह से बात की जाती है?
नौकर, 25 साल से रघुबीर जी हमारे साथ रह रहे हैं।
<laughs> 25 साल के बाद भी नौकर तो नौकर ही रहता ना तराना।
है कोई ऐसा जिसकी तुम इज्जत कर सको? मेरे टहलने का वक्त हो गया है।
आराम से आना, यहाँ पे किसी को तुम्हारा इंतजार नहीं है।
देविका,
मेरे इंतजार में पलकें बिछाए बैठे होंगे। दोनों मुझे बेइंतहा प्यार करते हैं।
फासला है
बहुत।
हाँ, मैं रास्ते की बात कर रहा था।
मैं भी तो रास्ते के बारे में बात कर रही हूँ।
बढ़ेंगे तभी तो कम होगा।
जब भी मैं खुद को ढूंढने की कोशिश करती हूँ, मुझे एहसास होता है कि मैं महज तुम्हारा अक्स हूँ।
I really have tried hard to understand one thing in life. Have you added the masala to the food or the food to the masala?
तुम्हें हमारा मजाक उड़ाना बहुत अच्छा लगता है ना, लेकिन तुम एक बात समझ लो कि तुम खाते तो हमारा ही हो ना। तुम्हारे गालों में जो लाली है वो है तो हमारी वजह से ही ना।
No, it's because of Mr. Raghuveer.
ना मतलब उसका मिस्टर कहने की जरूरत नहीं है उसको, इतनी इज्जत के काबिल नहीं है वो। सारा काम करूं मैं, खाना बनाऊं मैं, और वहां वही लूटे वो। एक गलती हुई मुझसे, सिर्फ एक,
And what is that?
कि उसकी वजह से यहां चला आया मैं।
Oh, you talk too much.
अरे
अपनी जुबान को काबू में रखना सीखिए मियाँ। कभी कभी अपनी बात अपने ही गले में हड्डी बनकर अटक जाती है।
जिया बेकरार है, छाई बहार है, आजा मोरे बाल माँ तेरा इंतजार है। जिया बेकरार है, छाई बहार है, आजा मोरे बालमा तेरा इंतजार है। ओ सूरज देखे चंदा देखे, सब देखे हम तरसे हो, सब देखे हम तरसे।
डॉक्टर निगम, मैं कभी कभी अपने आप में इतना खो जाती हूँ कि खुद का भी ख्याल नहीं रहता। लेकिन डॉक्टर निगम, आप कहाँ खो गए?
इस बेमिसाल हुस्न में। सालगिरह मुबारक हो तराना।
शुक्रिया कि आप ये दिन कभी नहीं भूले। ओह, मेरी पसंद थी।
हमने तो जब से तुम्हें देखा है दुनिया भुलाए बैठे हैं, और एक तुम हो बस खुद ही में उलझी रहती हो।
कम से कम इस बात की शिकायत आप नहीं कर सकते कि मेरे दिल में आपके लिए बहुत इज्जत है।
जी इज्जत?
किसने हिमाकत की यहाँ शिकायत करने की? इस दर पर कितने भले मानस आए, तबाह बर्बाद हुए, किसी ने उफ तक नहीं की।
तेवर बता रहे हैं कि मिजाज कुछ ठीक नहीं है अमानत बी के।
इंतजार में बैठे एक जिंदगी गुजार दी, एक गुजारनी बाकी है।
लगता है आने वाले मेहमानों में मैं सबसे पहला शख्स हूँ।
<laughs> और शायद आखिरी।
क्यों, बाकी लोग?
अब पैगाम तो काफी लोगों को गया था, मगर अफसोस।
आज की दावत सिर्फ करीबी दोस्तों के लिए है। आपके लिए राय साहब, झनकार और देविका भी आने वाली है।
I see.
अरे देविका किसी दोस्त को अपने साथ ला रही है शायद।
अरे कमाल है तराना, हमारी बच्ची इतनी बड़ी हो गई है कि घर में मेहमान आने लगे हैं।
अरे हाँ, 20 साल हो गए तराना को उससे गोद लिए। और तराना का भी यार।
कितनी बार का इस बात का जिक्र इस घर में नहीं होना चाहिए।
किस बात का? तुम्हारी उम्र का।
तुम जानती हो किस बात का?
मैंने क्या गलत कहा? गोद तो लिया है ना। हाँ, ये बात मैं मानती हूँ कि तुमने देविका को अपनी सगी बेटी से बढ़कर पाला है।
वो हम दोनों की बेटी है, है ना?
तुम ही कहती हो कि वो तुम पर अपनी जान छिड़कती है।
बड़ी माँ, <laughs> बड़ी माँ।
देविका,
अरे वाह, इतनी बड़ी हो गई है हमारी बच्ची। जीते रहो।
तुम्हारा दोस्त?
ओह, मैं आपसे मिलकर इतनी खुश हुई कि मैं इंट्रोडक्शन करवाना ही भूल गई। ये Madan, doctor Nigam, Madan।
Hello sir.
How do you do?
Good.
और ये मेरी बड़ी माँ तराना।
हाँ, आज इन्हीं की सालगिरह है। मेरी मुबारकबाद कबूल कीजिए तराना जी।
जी लगा के एहसास की खूबसूरती कम ना करें। तराना, सिर्फ तराना।
हाँ, ये फूल मैं आपके लिए लाया हूँ।
खूबसूरत, बहुत खूबसूरत।
बहुत दिनों से आपका जिक्र सुनते आया हूँ और
तराना को जिक्र में नहीं, फिल्मों में ढूंढना चाहिए।
आपने मेरी फिल्में तो देखी ही होंगी।
जी नहीं, ये मेरी बदनसीबी कि आपकी फिल्में नहीं देख पाया। पर आपने फिल्में छोड़ी क्यों?
फिल्मों में अब वो कशिश ही कहाँ। एक खूबसूरत चलती हुई तस्वीर को आवाज की बैसाखियों ने कहीं का ना छोड़ा।
और फिर उम्र भी तो हो चली है।
अमानत भी, कुछ लोगों की खूबसूरती उम्र की मोहताज नहीं होती। हम तो आज भी इनके मुरीद हैं। ये आज भी उतनी खूबसूरत हैं जितनी हमने पहली बार इनको देखा था।
कुछ बात तो है तराना में कि सब उसकी पहली मुलाकात याद रखते हैं। हाँ, ये बात दूसरी है कि सिर्फ पहली मुलाकात याद रखते हैं।
चलो।
मदन, ये मेरी छोटी बी, मेरी छोटी बी भी बहुत दिलचस्प है।
दिलचस्प, लेकिन तराना की तरह मशहूर नहीं।
It's a pleasure. मैं ये फूल लाया था आपके लिए।
शुक्रिया।
मदन, तुम थोड़ा आराम कर लो। छोटी माँ, मैं बस अभी आई।
Excuse me. ये सब
मौके का फायदा, तन्हाई भी है और इश्क भी। What happened?
तराना जी, इनकी नजरें हमेशा हम पर हैं।
ये एक एक्ट्रेस का घर है, ऐसी तस्वीरें हर जगह मिलेंगी।
Devika, I know but I am uncomfortable. मुझे ये लगता है जैसे वो हमेशा हमें देख रही हैं। हाँ,
क्योंकि वो सचमुच यहाँ है। हम सब की जिंदगी में वो हमेशा मौजूद हैं। हम तो उनकी शख्सियत की परछाइयां हैं बस।
लेकिन ये बंदा तो बस इस परछाई के साए में रहना चाहता है।
किचन में मेरे आगे तुम सैंडविच खाना छोड़ दो तुम।
ध्यान से, ध्यान से।
अच्छा जी, हम तो बारात में आए ना। <laughs>
तराना मेम साहब के साथ हमारी भी इज्जत का सवाल है।
इज्जत जैसे बड़े बड़े लफ्ज बोलकर अपनी जुबान को तकलीफ मत दो मियां। कुत्ते पालो, बिल्ली पालो या कोई और शौक पालो, लेकिन इतना याद रखो कि सब जानते हैं कि तुम्हारी नजर किस पे है। <laughs> मेरी औकात ये रसोई है।
अपनी औकात में रहो।
ये जो प्लेट है ना, प्लेट, ये मेरी बीवी है, ये छुरी मेरी सास है, और ये सारे के सारे चमचे मेरे चमचे हैं। रही बात तड़के की, तो तुम्हारी जिंदगी में बहुत जल्दी लगा दूंगा।
Gossip, gossip, gossip. That's all you do all day. Fill up those dishes there, or I'll speak to Raghuveer.
लो, एक ये भी है, रघुवीर ही काफी नहीं था, ये भी अपने आप को हमारा साहब ही समझता है।
मदन, तुम रघुवीर जी से नहीं मिले?
मिल चुके हैं। जब आप तैयार हो रही थी तब ये हमारे बावर्ची खाने में आए थे।
तुम किचन में क्या करने गए थे?
खाने की महक इतनी शानदार थी कि मैं खुद को रोक ही नहीं पाया। देविका से जितनी तारीफ सुनी उतनी कम।
हाँ बड़ी माँ, ये सच बात है ना कि लोग उंगलियां चाटते रह जाते हैं, खासतौर से इनकी बिरयानी खाकर।
और बैगन का भरता।
आहा, मेरे मुंह में तो पानी आ गया।
आप अगर कहें तो।
तुम्हें खाने में इतना इंटरेस्ट है, मुझे तो नहीं मालूम था। हर बार तुम्हारे बारे में कुछ नई चीज पता चलती है।
और कोई राज छिपा है चेहरे के पीछे?
जितना इनोसेंट दिखता है उतना वो है नहीं। Madan is a master of poison.
जहर?
जी हाँ, जहर। दुनिया में कौन कौन से जहर हैं, वो किस तरह काम करते हैं, कई मर्डर मिस्ट्री सुलझाने में स्कॉटलैंड यार्ड की मदद कर चुके हैं।
मेरी दिलचस्पी कत्ल खून में नहीं है तराना जी, बल्कि इंसान में है। उस जहर में है जो हमारे अंदर भरा हुआ है, उन वजहों में है जो इंसान को इंसान की जान लेने पर मजबूर कर देती है। जहर तो बस एक जरिया है उसे समझने का।
कत्ल और जहर की बात, और वो भी इस हसी शाम।
राय साहब, हमें पता ही नहीं चला कि आप आ गए हैं।
गुस्ताखी माफ दोस्तों, मैं सीधा अंदर चला आया।
आपका अपना घर है राय साहब।
ठीक कहा तुमने अमानत। दुनिया चाहे इधर की उधर हो जाए, लेकिन तराना बी की सालगिरह पर राय साहब सर के बल दौड़े चले आते हैं।
मुबारक,
फिर चाहे वो बंबई से लंदन क्यों ना हो।
अब इनकी बेमिसाल खूबसूरती के सामने बस ही किसका चलता है। हमें देख लीजिए, सब कुछ छोड़कर तराना के साथ में इंग्लैंड चले आए।
<laughs> तुम नहीं समझोगी झनकार, हमारी चाहत इन्हें यहाँ खींच लाती है।
मेहमानों को थोड़ा सांस तो लेने दो तराना।
<laughs> अब आदत सी हो चुकी है अमानत, इस दोस्ती की, इस अदावत की।
आहा, हमारी तो आंखें तरस गई इसे देखने के लिए। ओह ब्यूटीफुल।
इतनी ही याद आती है तो इसे अपने पास क्यों नहीं रख लेते हैं राय साहब?
वही तो हम कह रहे हैं कि जब तक बॉम्बे में थी, पढ़ती थी, हमारे साथ रहती, हमारी तो ख्वाहिश ही रहेगी कि इसकी हम परवरिश कर सकें। आपसे हमारा तारुफ नहीं हुआ।
ये हमारे मेहमान हैं। ओह, <laughs> खूबसूरती तुम्हारी तरफ खींची चली आती है। <laughs> फिर भी तराना शादी करने से कैसे बची रही?
खुद से कम समझ के हमें ना आजमाना, ढूंढोगे मुझ में है समाना।
किसी का शेर चुराते हो, कम से कम उसे निभाओ तो सही।
अरे हाँ मन्नत, वो तुम्हारा असली वाला शेर क्या है?
कभी खुद से कम समझ के हमें तुम ना आजमाना, ढूंढोगे मुझ में तो मिल जाएगा जमाना।
वाह।
छोटी माँ आप गाना गाओ, गाओ ना, कम ऑन प्लीज गाइए।
कभी खुद से कम समझ के मुझे तुम न आज़माना। हाँ, हाँ, कभी खुद से कम समझ के मुझे तुम न आज़माना। ढूंढो अगर तो मुझ में मिल जाएगा ज़माना। कभी खुद से कम समझ के मुझे तुम न आज़माना। ढूंढो अगर तो मुझ में मिल जाएगा ज़माना। कभी खुद से कम समझ के मुझे तुम न आज़माना। काली घटा भी मांगे जुल्फों का मेरी साया, चलने लगी हवाएं दामन को जब हिलाया। कुदरत ने मुझको बख्शा वो हुस्न का खजाना। कभी खुद से कम समझ के मुझे तुम न आज़माना। आहा।
मेरे वजूद में है सारा जहां, हाँ, मेरे वजूद में है सारा जहां समाया, जिसकी तलाश जो है उसने वो मुझ में पाया। मुमकिन नहीं किसी से मुझे मिलके भूल जाना, कभी खुद से कम समझ के मुझे तुम न आजमाना। ढूंढो अगर तो मुझ में मिल जाएगा जमाना। कभी खुद से कम समझ के मुझे तुम न आजमाना। कभी खुद से कम समझ के मुझे तुम न आजमाना। कभी खुद से कम समझ के मुझे तुम न आजमाना।
अमानत, अमानत, क्या हुआ?
अमानत, अमानत, क्या हुआ अमानत?
Are you alright?
Doctor निगम देखिए ना क्या हुआ इसे।
लगता है दौरा पड़ा है। मुझे पल्स देखने दीजिए। हटिए,
छोटी माँ,
कमरे में ले चलिए।
इस सीन के लिए घंटों तन्हाई में बैठकर सोचा था कि प्यार में कोई धोखा कैसे दे सकता है। याद है?
मुझे तो सिर्फ इतना याद है कि पैसा पानी की तरह बह रहा था और
आपके लिए सिनेमा सिर्फ एक बिजनेस है और मेरे लिए एक जुनून। मैं चाहती थी कि मेरा हर किरदार जिंदगी के इतने करीब हो कि बिना कोशिश के लोगों के मुंह से निकले वाह क्या बात है। इसीलिए तो दुनिया मेरी इतनी मुरीद है।
हम भी तो हैं।
आपका ग्लास खाली हो गया है।
आंखों से पी लूं तो ऐतराज नहीं होगा।
डॉक्टर की बात याद है ना राय साहब?
आज कुछ मत कहो झंकार।
आज ही का तो डर है राय साहब।
लो जी, साहब लोगों का खाना तो हो गया, अब अपना पेटम पूजम आनंदम, फिर उसके बाद उंगली चाटम
और फाटम।
मेज पर बैठकर खाने का एक तौर तरीका होता है रणवीर।
डार्लिंग, ये तुम्हारे लिए।
मेरे लिए? ये तो साहब लोगों के लिए भी नहीं परोसा।
क्योंकि ये तो खाओ खाओ।
पता नहीं तुम लोगों के गले से निवाला कैसे उतरता है। उधर अमानत भी बीमार पड़ी है और इधर
नौटंकी हो रही है, इधर नौटंकी। तुम्हें ये लोग फिल्मों से पकड़ के लाए थे, जब देखो तो अब नौटंकी। नखरे ही खत्म नहीं होते। पक गया हूं मैं, पक गया हूं। खाना पकाते पकाते खुद ही पक गया हूं मैं। पहले हिंदुस्तानियों के लिए पकाओ, फिर इन अंग्रेजों के लिए पकाओ, बस पकाओ पकाओ पकाओ। सब चीज वाइट वाइट है इनकी सालों की, और तो और इनकी सास भी वाइट है।
सॉस।
अच्छा मेरे बाप, सॉस। खाना खा तू, सॉस।
देखो ऊपर एक नौटंकी चल रही है और यहाँ पे दूसरी।
तुम इधर उधर ध्यान देने के बजाय अपने हाथों की ओर ध्यान दो। अगर मुझे मालूम हुआ कि कुछ भी गायब हुआ है तो तुम्हारी खैर नहीं।
चंचल, चंचल रुको, क्या कर रही हो? ये कोई तरीका बात करने का बेचारी से?
क्या मिलता है तुम्हें ऐसा करके? वो हसीन है, कमसिन है, खूबसूरत है, तभी तुम्हारी आंखों को खटकती है क्यों?
ओहो, तो अब पत्थरों से भी आवाजें आने लगी।
मैं यहाँ के बगीचे संभालता हूँ, कोई मुफ्त की रोटियां नहीं तोड़ता हूँ। वैसे भी चाचा ने मुझे यहाँ लाके कोई एहसान नहीं किया है, वो तो यहाँ के नौकर महंगे हैं इसलिए।
दूसरे मुल्कों में जाके हमें अपनी तहजीब नहीं भूलनी चाहिए। हम सिर्फ एक इंसान के लिए यहां आए हैं और वो है तराना जी।
और मैं यहाँ सिर्फ अमानत के लिए हूँ।
तमन्नाओं की एक लहर आएगी और हुजूर को बहा के ले जाएगी। क्या सोच रहे हो?
ये सोच रहा हूं कि अमानत जी को दौरा आया और तराना जी ने ना कुछ किया ना कुछ कहा।
थक चुकी होंगी। पिछले 3-4 साल बहुत भारी रहे हैं। छोटी भी को दौरे पड़ते हैं, दवाई खाती हैं, फिर ठीक हो जाती हैं। हम सबको यूं ही आदत सी पड़ चुकी है।
और ये खूबसूरती किसके वजह से है? बड़ी माँ या छोटी माँ, छोटी माँ या बड़ी माँ, बड़ी माँ या छोटी माँ, छोटी माँ या बड़ी माँ।
मेरे माँ बाप अगर मुझे मिल भी जाएं तो भी मैं बड़ी माँ और छोटी माँ को कभी छोड़ के नहीं जाने वाली।
कौन कहाँ जाने की बात कर रहा है? अभी तो दावत शुरू हुई है, आगे आगे देखो होता है क्या। <laughs>
मदन, बड़ी माँ अदाकारा तो थी साइलेंट फिल्म्स में, पर वो नाचती बहुत अच्छा है।
हाँ हाँ, अच्छा
वो कौन सा गाना था वो जो आप हमेशा गाती हैं जिसमें आप बहुत ही बढ़िया नाचती हैं?
कौन सा?
वो वाला गाना, वो चुप चुप।
नाच के दिखाइए ना प्लीज।
चुप चुप खड़े हो जरूर कोई बात है, पहली मुलाकात।
हाँ हाँ,
हाँ, ये पहली मुलाकात है।
चुप खड़े हो जरूर कोई बात है, पहली मुलाकात है ये पहली मुलाकात।
जरूर कोई बात।
आगे की क्या लाइन है? आगे की क्या लाइन है?
याद नहीं।
नींद नहीं आ रही? इस घर में खटका हमेशा बना रहता है। डर हमारे अंदर होता है। तुम जानती हो मेरा डर बेबुनियाद नहीं है। हमारी मेहमान नवाजी पर शक है तुम्हें? शक? शक तुम्हारी मेहमान नवाजी पर नहीं है तराना। जरा गौर से इस सूरत को देखो। लाखों लोगों के दिलों की मलिका पर शक है तुम्हें? मैं सूरत की नहीं, सीरत की बात कर रही हूँ। तुमने राय साहब को मुझसे छीन लिया है तराना। हाँ। राय साहब तुम्हारे हुए कब थे? उन्होंने तो सिर्फ तुम्हें शादी की भीख दी थी। भीख ही सही, मेरे पास अपना कहने को रिश्ता तो है। हाँ, तुम्हारे पास है ही क्या? एक बहन जो तुम्हारे नाम पे कसम उठाने को तैयार है, या फिर एक उदार की बेटी, हाँ, या फिर कुछ आशिक। यही तो है तुम्हारे पास। कुछ दिन निकल जाने दो, इस उम्र की गर्मी निकल जाएगी तो निगम और राय साहब दोनों मुंह मोड़ लेंगे। बकवास मत करो तुम। मैं बकवास नहीं कर रही हूँ।
बड़ी माँ अंदर चलो ना प्लीज, अंदर चलो।
सच सुनने से डरती हो तुम? हाँ, सच सुनने से डरती हो तुम? हाँ। अभी भी इतना गुरूर, भूल गई वो दिन।
Cut. Music.
पन घाट पे पपीहा बोले रे बोले रे, ओहो हो ओहो हो ओहो हो आहा।
Cut.
Take number 35,
Music.
पन घाट पे पपीहा बोले रे बोले रे, ओहो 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 हो।
Cut. फिर से।
take number 36।
Music.
पन घाट पे पपीहा बोले रे, आहा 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 आहा।
Cut. Music.
पन घाट पे पपीहा बोले रे, आ आहा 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 आहा।
Cut.
तराना,
सरकार वो गा नहीं सकते सरकार,
तुम्हें काम करने के पैसे दिए जाते हैं, नसीहत देने के नहीं।
बन गई पिक्चर।
एक अदाकारा का फन उसकी शक्ल में होता है, उसकी अदाओं में होता है। ये आवाज,
कोई बात नहीं, 3-4 बार रिहर्सल करोगे सब ठीक हो जाएगा। तुम दुनिया के सबसे हसीन, बेहतरीन, अजीम कलाकार हो। पता नहीं मेरे जैसे कितने प्रोड्यूसर्स को तुमने बनाया है। दुनिया ने तुम्हें पलकों पर बिठा रखा है और मैं I'm mad about you. I love you. I love you.
ये आंसू चाहे जितने भी बहा लो, इस रोल पर सिर्फ मेरा नाम लिखा है। उस्ताद जी, कयामत की घड़ी है। अगर ये बाजी हाथ नहीं आई तो जिंदगी भर मौका नहीं मिलेगा। हाँ।
हाय कुर्बान जाऊं।
<laughs> अरे हुजूर, कलाई तो छोड़िए।
अच्छा।
आपने जो कहा मैंने किया, पर ताली एक हाथ से तो नहीं बजती ना। वैसे हुजूर से आज मेरा भी एक वादा है, इस बदन की कमान ढीली नहीं होगी।
हाँ।
हाँ।
राय साहब, राय साहब, राय साहब, नमस्कार। म्यूजिक।
पनघट पे पपीहा बोले रे बोले रे, पनघट पे पपीहा बोले रे बोले रे बोले रे, आज सखी मन डोले रे डोले रे डोले रे। पनघट पे पपीहा बोले रे बोले रे बोले रे। रोल तो मुझे मिल गया, लेकिन फिल्म नहीं चली, और जो फिल्में चलती नहीं उनसे जुड़े लोग भी धुंध में खो जाते। पर मैं हार नहीं मानूंगी।
चाकू वाले से दोस्ती जरा संभल के करते हैं जाने मन, हमेशा कट जाने का खतरा सर पे मंडराता रहता है।
तुम भी तो सब्जियां काटते हो ना?
अच्छा, गोश्त भी तो काटता हूँ।
ये क्या ताना बाना बुन लिया मैंने अपने इर्द गिर्द। राय साहब, निगम, अमानत। कभी कभी मन यूं ही भटक जाता है। सोचती हूँ यही जिंदगी अगर मुझे फिर से जीने को मिले तो क्या इसे मैं यूं ही जीना चाहूंगी या थोड़ी काट छांट कर इसकी एक नई पोशाक बनाऊंगी।
मदन, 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 छोटी भी को कुछ हो गया।
क्या हुआ देविका?
मदन।
हाँ? क्या हुआ? क्या? What happened?
Police will do what they have to do. Their aim is not to harass. We'll have to ask a few questions. It seems to be a suicide case, but as you're here, and since you've helped us solve so many other cases, I hope I can ask you to keep your ears and eyes open.
I'll try and do my best.
Thank you.
Thank you.
बस राय साहब, अब चलिए यहाँ से।
ऐसे वक्त में तराना को अकेले छोड़कर?
किसी और की फिक्र है भी या नहीं आपको? अमानत ने तराना की वजह से खुदकुशी की और आपको उसी की फिक्र है।
ओहो, कम से कम वक्त की नजाकत का तो ख्याल करो।
भगवान के लिए राय साहब, मुझ पर तरस खाइए और प्लीज चलिए यहाँ से।
मुझे नहीं लगता कि अभी यहां से निकलना इतना आसान होगा।
क्यों?
पुलिस को अपनी कार्रवाई करनी है।
कार्रवाई?
कैसी कार्रवाई? ये तो एक हादसा है।
जी, यही साबित करने के लिए कि एक हादसा है, पुलिस शायद आप सबसे कोई सवालात पूछना चाहे।
सवालात?
पर ये तो साफ जाहिर है कि अमानत ने तराना की खुदगर्जी में आकर खुदकुशी कर ली। वैसे भी इस औरत के साथ जिंदा रह भी कौन सकता है?
प्लीज, क्या कह रही हो तुम?
अमानत की हिम्मत की तो दाद देती हूं मैं, जिसने तराने के साथ इतने बरस बिताए।
झनकार, तुम।
नौटंकी कहीं की।
देखो देखो, अमानत के जाने से सब लोग परेशान हैं, लेकिन हौसला तो रखना पड़ेगा ना।
हौसला कैसे रखूं हौसला? अमानत मुझे छोड़ के चली गई, मेरा सहारा चला गया।
फरीदा,
लेकिन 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 आखिर सवाल ही उठता है कि आखिर रणवीर का चाकू अमानत के कमरे में पहुंचा कैसे?
तराना जी और झंकार जी में हमेशा अनबन रहती है।
उन्हें लगता है कि राय साहब और बड़ी माँ, पर सच बात तो यह है कि उनका शक बेबुनियाद भी नहीं है।
क्या मतलब?
यही कि राय साहब बड़ी माँ से सचमुच मोहब्बत करते थे, उनसे शादी करना चाहते थे, लेकिन बड़ी माँ, कहानी इतनी सीधी नहीं है मदन। झनकार जी राय साहब के स्टूडियो में जूनियर आर्टिस्ट थी और राय साहब अय्याश आदमी थे। न जाने कितनी जुल्फें उनके कंधों पर मेहरबान हुई, लेकिन झंकार उनसे उलझ गई। उसने राय साहब से कहा कि वो उनके बच्चे की मां बनने वाली है।
पर राय साहब की तो कोई औलाद नहीं है।
नहीं, बिल्कुल सही कहा आपने। कुछ लोग कहते हैं सब कुछ नाटक था, कुछ लोग कहते हैं झनकार ने बच्चा गिरा दिया।
फिर झनकार ने धमकी दी थी कि वो अखबार वालों को सब कुछ बता देगी और राय साहब अपने ही जाल में फंस गए।
पर देविका, सच जानने के बाद राय साहब ने कुछ किया नहीं?
क्या करते, शादी तो हो चुकी थी, कुछ भी करते मजाक तो खुद उनका ही बनता।
इसका मतलब यह हुआ कि कुछ पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है झनकार।
झनकार सिर्फ दौलत से प्यार करती है, लेकिन कोई था जो राय साहब को भी चाहता था।
कौन?
छोटी माँ।
छोटी माँ? ये बात तुमसे किसने कही?
किसी ने नहीं। कुछ बातें हमें यूं ही पता चल जाती हैं। एक बार मैंने झनकार जी और छोटी माँ को लड़ते हुए देखा था।
<laughs> तरस आती है तुम पर।
कम से कम मेरे घर में तो अपनी हद का ख्याल रखो।
हाँ, ये घर तुम्हारा कब से हो गया अमानत? तमाम उम्र दूसरों के टुकड़ों पर पलने वाली अपना घर होने का रौब दिखाती है। इस घर के बाहर तुम्हारा नहीं, तराना का नाम लिखा है।
एहसान फरामोश, तू है क्या राय साहब की रख है?
बीवी हूं उनकी, कानूनन।
राय साहब तो तुमसे शादी करना ही नहीं चाहते थे, मेरी वजह से।
किसे चाहते हैं राय साहब, किसे नहीं, तुम्हें बहुत खबर है। मुझे मालूम है कि राय साहब का किससे क्या रिश्ता है, लेकिन ख्याल रहे, अब राय साहब मेरे शौहर हैं और अगर किसी ने भी उनकी तरफ आंख उठाकर देखा ना तो।
रात गई बात गई, फिर सब कुछ जैसा था वैसा हो गया।
मिस साहब, तराना जी बुला रही हैं।
ओह, बड़ी माँ जाग गई। मदन, मैं अभी आती हूँ।
रघुवीर जी।
जी।
अब कैसी तबीयत है तराना जी की?
ठीक नहीं है। इंसान ही जानता है वो कुछ नहीं कर सकता, पर अब सब्र तो करना ही पड़ेगा।
जी।
क्या था क्या हो गया।
आप काफी दिनों से हैं यहाँ।
अब दिन गिनने तो हमने छोड़ ही दिए। लगता है पूरी जिंदगी अब तराना जी के साथ ही गुजरेगी। मैं स्टूडियो में स्पॉट बॉय था। मैं खाना भी बनाता था, खास तौर पर तराना जी के लिए।
आप खाना बहुत अच्छा बनाते हैं, खासतौर पर बैगन का भरता। हमारे लिए खाना बनाएंगे आप?
जी, हमारी तो जिंदगी ही बदल गई। तराना जी हमें घर ले आई।
और यही मुलाकात हुई आपकी राय साहब से।
पहचानते तो हम उन्हें स्टूडियो से थे, मालिक थे ना। और राय साहब ठीक 8 बजे तराना जी के घर आ जाया करते थे।
हो याद है मुझको सब वो जगहें, तुझसे जहां हम मिलने आए।
सोनी हवेली झील वो गहरी, ज़हन मिटा तू अभी याद आए। हाँ
जिंदगी जिंदगी तू अभी याद आए। हाँ हो जिंदगी ओ।
बीच में राय साहब का आना जाना कम हो गया और झनकार जी के साथ शादी होने के बाद तो बिल्कुल ही बंद हो गया। वक्त के कुछ कर्तव्य हैं, वरना झनकार जी भी हमारी दोस्त थी।
झंकार जी आपकी दोस्त?
<laughs> मैं जिस स्टूडियो में स्पॉट बॉय हुआ करता था उसी फ्लोर पर झनकार जी काम करती थी। बस यूं समझो कि साथ ही रहते थे।
रघुवीर, कहाँ रह गए थे तुम? बड़ी जोरों से भूख लग रही है।
अरे दो अन्नी थी, चने लाया हूं, लेखा।
हाँ, चने? क्या चने चबाते चबाते जिंदगी गुजारेंगे? कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। ये राय पट्टे पे हाथ ही नहीं धरने देता।
अरे तू अपने काम पे ध्यान रख, इन बड़े लोगों की बातों में मत पड़।
अरे रघुवीर, ये सब सोबत का खेल है। जो भजन मंडली में शामिल होगा मोक्ष भी उसी को मिलेगा। <laughs> लेकिन तू फिक्र मत कर, अगर मैं हीरोइन बनी तो तू भी पीछे नहीं रहेगा। ए, घंटी बजाना बंद कर।
इतने बड़े आदमी के साथ शादी करने के बावजूद वो हमें भूली नहीं। वही खुलूस, उसी मोहब्बत से पेश आती है।
लेकिन मिजाज से थोड़ी तीखी हैं झंकार जी।
नहीं नहीं, दिल की बहुत अच्छी हैं। 4 साल पहले जब अमानत जी का एक्सीडेंट हुआ था तो रात दिन सेवा की थी उनकी।
रोक, रोक।
क्या हुआ अमानत?
वहां तक भाग।
भागू?
भाग और तेज भाग।
अमानत भागू?
और दूर जा।
अमानत।
हाथ हाथ खोल के नाच। पाँव उठा के।
अमानत, क्या हुआ अमानत? अमानत, क्या हुआ तुम्हें?
मैं अब कभी नहीं नाचूंगी ना तुम्हारी तरह झनकार।
ऐसा मत सोचो अमानत।
झनकार जी ने तो सेवा की थी, तराना जी ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी।
अमानत जी और तराना जी में तो खूब छनती होगी।
बहुत प्यार करती थी एक दूसरे से और झगड़ते भी बहुत थे। एक दिन एक ब्रश इंग्लैंड से मंगवाया था, तराना जी ने मंगवाया था। अमानत जी के हाथ लग गया और बस।
अफसाना लिख रही हूँ, अफसाना लिख रही हूँ दिले बेकरार का। आंख।
मेरे हर चीज पर हक जताने लगी है तू।
इतनी छोटी सी चीज अपनी छोटी बहन को नहीं दे सकती। काफी बड़ा दिल है तुम्हारा।
जिनका दिल बड़ा होता है उनके पास बांटने को कुछ नहीं होता।
ठीक है, मत दे,
ले ले,
मुझे नहीं चाहिए।
मैं अपने लिए दूसरा मंगा लूंगी। वो माँ कौन सा गीत गाया करती थी?
दीदी, तू गाना गाएगी?
हाँ।
धीरे से आ जा रही अखियन में,
धीरे से आ जा रे अखियन में, निदिया आ जा रे जा, धीरे से आजा,
धीरे से आजा री अखियां में निंदिया जा री आजा, धीरे से।
क्या दिन थे वो मदन साहब, वो लुका छुपी, वो खेल, वो नाच गाना।
जो अब जा चुके उन पलों को बुला ले, चलो आज हम कल की महफिल सजा ले। जो अब जा चुके उन पलों को बुला ले, चलो आज हम कल की महफिल सजा ले। हाँ, जो अब जा चुके उन पलों को बुला ले, चलो आज हम कल की महफिल सजा ले। वो बातें जो अब याद सी बन गई, उन्हें याद करके जरा मुस्कुरा ले, है मुस्कुरा ले, हाँ मुस्कुरा ले, है मुस्कुरा ले, जरा मुस्कुरा ले। जिंदगी से थोड़े लम्हे चुरा ले, चुरा ले, चुरा ले, चुरा ले, मुस्कुरा ले। परररम परम परम पम परररम परम परम पम। हंसी कह कहे शोखियां दिल लगी, हंसी कह कहे शोखियां दिल लगी, अगर ये ना हो तो है क्या जिंदगी। हंसी कह कहे शोखियां दिल लगी, अगर ये ना हो तो है क्या जिंदगी। इन्हें अपने होठों पे हरदम खिला ले, खिला ले, खिला ले।
वो दिलकश तमन्ना, वो ख्वाहिश हसी, जो दिल में हमेशा किसी की रही। वो दिलकश तमन्ना, वो ख्वाहिश हसी, जो दिल में हमेशा किसी की रही, उसे अपने जीने का मकसद बना ले, बना ले, बना ले। जिंदगी से थोड़े लम्हे चुरा ले, चुरा ले, चुरा ले, चुरा ले, मुस्कुरा ले।
जो अब जा चुके उन पलों को बुला ले, चलो आज हम कल की महफिल सजा ले। जो अब जा चुके उन पलों को बुला ले,
चलो आज हम कल की महफिल सजा ले।
She will be all right. मौत का तो ख्याल बेबस करने वाला होता है, यहाँ तो सचमुच उसने घर कर लिया है।
क्या हुआ निगम साहब?
मरने वाला तो मर जाता है, मुसीबत होती है उनकी जो पीछे रह जाते हैं। अमानत की मौत के बाद तराना जी की बहुत बुरी हालत है। जबरदस्ती ईथर का डोज दिया ताकि कुछ देर आराम कर लें।
आप तो ठीक है ना?
क्यों, मुझे क्या हुआ है? मुझे ड्रिंक की जरूरत है। I need a drink.
मैं एक जगह जानता हूं, आइए।
Okay.
मदन, यहाँ पुलिस तो नहीं आएगी ना?
क्यों?
नहीं, तुम वो कह रहे थे ना कि सवालात, तहकीकात वगैरह, तो मैं सोच रहा था। नहीं, मुझे तो कोई डर नहीं है, मुझे तो इस घर के लोगों की फिक्र हो रही थी।
मैं समझ सकता हूं।
इश्क था तराना से मुझे, था नहीं है। सिर्फ एक बार तराना ने मुझसे कहा था कि निगम मेरे करीब ही रहना, घर बार, प्रैक्टिस सब कुछ छोड़कर चला आया था उसके पीछे पीछे लंदन। अभी कल ही की तो बात है जब तराना ने मुझे पहली बार देखा था। पहली नजर में प्यार दोनों तरफ से। उस दिन से लेकर आज तक मुझे तो यही उम्मीद है कि शायद तराना मुझी से शादी करेगी।
और अमानत जी,
अमानत को बहुत भरोसा था मुझ पर, मुझसे कुछ नहीं छुपाती थी। बस गुस्सा बहुत आता था उसको, और गुस्से में कुछ भी कह देती थी बगैर परवाह किए कि दूसरा भी तो कुछ। और मैंने इस हादसे के बाद ऐसा लगता है जैसे मेरे अंदर से भी कुछ मर गया है। ये सब
आपको क्या लगता है क्या है इस हादसे के पीछे?
पता नहीं, पर वो नहीं है जो सब समझ रहे हैं, तुम भी समझ रहे हो।
मैं क्या समझ रहा हूं?
सभी लोग ऊपर की परत को देख रहे हैं,
और इन परतों के नीचे क्या है निगम साहब?
यकीन के साथ नहीं कह सकता, पर मुझे कभी विश्वास नहीं हुआ राय साहब पर। अब अमानत को ही देख लो, कितना प्यार करती थी वो राय साहब से, कुछ भी करने के लिए तैयार थी राय साहब के लिए। और राय साहब
और
नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब सी है, मीर उन नीम बाज आंखों में सारी मस्ती शराब सी है।
आपको लगता है मैं एक्ट्रेस बन सकती हूँ?
बेशक तुम्हें वो हर फन है जो कि एक अदाकार में होना चाहिए। तुम्हारी साफ जुबान, गा सकती हो, नाच सकती हो, वो सब है तुम्हें जो कि एक एक्ट्रेस में होना चाहिए, इसलिए तो मैं तुम्हारा दीवाना हूँ।
आपकी फिल्म फ्लोर पे कब जाएगी? पेश है ताजा तरीन शाहकार, खूबसूरत अदाकारा अमानत।
तुम्हारे एक्ट्रेस बनने में जाने मन सिर्फ एक अड़चन है,
क्या
मैं तुम्हें ज़माने के साथ बांटना नहीं चाहता।
तराना से डरते हैं आप? राय साहब, राय साहब मुझे अपना लीजिए।
हमें बांध कर क्या मिलेगा तुम्हें?
खुद को खोकर तुम्हें पाने की खुशी, मुझे अपना लीजिए हमेशा के लिए।
अपना तो लिया हूं, मगर हमेशा के लिए।
मजाक मत कीजिए, मैंने सच कहा है।
मैं भंवरे की तरह हूं, भंवरे की तरह हूं मैं, हर फूल पे हक है मेरा। माना तुम खूबसूरत हो।
क्या फायदा इस खूबसूरती का, इन अदाओं का, इन जुल्फों का, जो तुम्हारे कदमों को जंजीरों की तरह उलझा नहीं सकती।
<laughs> उलझे तो पड़े हैं, मगर तुम अपनी खूबसूरती के जाल में हमें और फंसाने की कोशिश ना करो। तुम्हारी आंखें।
राय साहब ने सबको इस्तेमाल किया, यहां तक कि तराना को भी।
पर राय साहब को देखकर ऐसा लगता तो नहीं कि वो,
हमारी हरकतें हमारी सूरत पर नहीं लिखी होती। कम से कम राय साहब को तो इस बात के लिए खुदा का शुक्रगुजार होना चाहिए।
हो सकता है वो अमानत जी से सचमुच प्यार करते हो।
प्यार और राय साहब बिल्कुल नहीं।
आप ये बात इतनी यकीन से कैसे कह सकते हैं?
उस रात की बात है, बारिश हो रही थी, फोन आया था राय साहब का मुझे।
लेकिन मैं इस बच्चे को पैदा करना चाहती हूँ राय साहब।
तुम्हारे चाहने ना चाहने से कुछ नहीं होगा।
लेकिन ये आपका बच्चा है राय साहब, आपके खून से।
ये किसी फिल्म का सीन नहीं है। मेरी इज्जत, मेरी शान, मेरा रुतबा।
तो मुझे अपना लीजिए, आपका रुतबा भी रह जाएगा और इस नन्ही सी जान की जिंदगी भी।
डॉक्टर निगम, तुम्हें तो सब कुछ पता है। मैं चाहता हूं कि तुम ये बच्चा जल्द से जल्द गिरा दो और इस बात की किसी को खबर ना हो, खासतौर से तराना को, वरना वो इसे मार देगी।
राय साहब, राय साहब, राय साहब, मेरे बच्चे को मत मारिए। राय साहब, राय साहब।
इतना जज्ब किया अमानत जी ने और सबको माफ कर दिया।
राय साहब को नहीं,
सुना उस वक्त झंकार जी पेट से थी, बच्चा पैदा हुआ।
वो भी एक कहानी है। दुनिया सिर्फ आधी कहानी जानती है।
आधी कहानी?
दोनों सहेलियां।
हाँ।
एक दिन।
क्या कह रही हो?
ठीक कह रही हूँ, तुम्हारे साथ भी वही होगा जो मेरे साथ हुआ।
लेकिन अगर उन्हें शक हो गया तो? या फिर उन्होंने मेरे साथ भी वही बर्ताव किया जो उन्होंने तुम्हारे साथ किया तो?
तुम में और मुझ में एक बुनियादी फर्क है कि तुम तराना की बहन नहीं हो, इसलिए तुम्हें इस बात का डर नहीं होना चाहिए, क्योंकि तुम्हारे पास तो कुछ खोने को है ही नहीं। मिल गया तो मिल गया, नहीं मिला तो नहीं मिला। और अगर ये दाव लग गया तो तुम बनोगी राय साहब की पत्नी। राय साहब के नाम, दौलत, शोहरत सबको बेइंतहा इस्तेमाल करेंगे।
लेकिन यह सच नहीं है, मैं उनके बच्चे की मां नहीं बनने वाली।
यही तो वक्त है अपने अंदर की एक्ट्रेस को बाहर लाने का, और इसके लिए तुम्हें अवार्ड भी मिलेगा। <laughs>
लेकिन अमानत, कभी ना कभी तो ये सच खुलेगा, तब क्या जवाब देंगे हम?
झनकार हम संभाल लेंगे। हर बच्चा इस दुनिया में नहीं आता।
लेकिन अब
झनकार बनेगी राय साहब की पत्नी, झनकार बनेगी राय साहब की पत्नी। <laughs> झनकार बनेगी राय साहब की पत्नी।
कितनी अजीब दास्तान है। ये सारा खेल अमानत के दिमाग से पैदा हुआ। राय साहब ने अपने रुतबे की दुहाई दी और अमानत ने राय साहब को उसी रुतबे के जाल में फंसा दिया। बाद में यही बात अमानत और झनकार की दोस्ती में अटक गई। अमानत के खर्चे बढ़ने लगे, झनकार ने और मदद करने से इनकार कर दिया। अमानत को बुरा लगा,
लेकिन दोनों की दोस्ती तो बहुत गहरी थी।
हाँ, दोस्ती तो थी, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और। बहुत पक्की दोस्त थी अमानत मेरी, भला चाहती थी वो मेरा, इसीलिए तो उस दिन मुझे अचानक बुलाया उसने।
चांद बादल में जरा छुप जा तू, चांद बादल में जरा छुप जा तू, आज जी भर के उन्हें प्यार करूं।
रात हौले से जरा चलना तू, रात हौले से जरा चलना तू, आज जी भर के उन्हें प्यार करूं।
चांद बादल में जरा छुप जा तू।
बादल में जरा छुप जा तू। उनकी बाहों में सिमटने की तमन्ना है मुझे, उनकी सांसों में सुलगने की तमन्ना है मुझे। कितने अरमां हैं उन्हें कैसे बताऊं मैं तुझे, जा न समझेगा अभी नादां तू, जा न समझेगा अभी नादां तू, आज जी भर के उन्हें प्यार करूं। चांद बादल में जरा छुप जा तू।
आज भी यकीन नहीं होता मुझे कि तराना मेरे साथ। बहुत इश्क करता हूं मैं तराना से। अंधा होता है इंसान इश्क में। कभी मुझे लगता है कि तराना मुझसे बहुत इश्क करती है और कभी लगता है कि मेरे इश्क की कद्र नहीं है उसे। काश, काश मैंने अमानत का हाथ थाम लिया होता। इतनी खूबसूरत औरत, पर झनकार के विश्वासघात ने उसे कहीं का नहीं छोड़ा।
झूठ बोल रहे हो तुम। पीठ पीछे बैठकर बहुत बातें बना रहे हो, रो रहे हो। ये सब तुमने मेरे सामने कभी नहीं कहा। और वैसे भी तुम जिसको अमानत की मरने का दुख तक समा नहीं रहा, तुमने क्या किया? हाँ, तुम्हें भी तो अमानत ने पेशकश की थी, हम सफर न से तो हमदर्द तो बन ही सकते थे ना, लेकिन नहीं, तुमने भी उसकी चाहत को ठुकरा दिया और अब यहां बैठकर रो रहे हो, दूसरे पर उंगलियां उठा रहे हो और उसके साथ दोस्ती का दम भरते हो। सच तो यह है कि तुमने भी उसे अनदेखा कर दिया। ये भी सच है कि मैंने नाटक किया, लेकिन अमानत के कहने पर। दोस्त थी वो मेरी, बहुत प्यार करती थी मैं उससे। अमानत ने मुझे ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया और वो सारा पैसा जो दुनिया समझती है मेरे परिवार को गया, दरअसल वो इनके घर की बुनियाद में दफन है। तुम और तुम्हारी तराना। हाँ, इस घर में तो सिर्फ दो ही लोग दूध के धुले हैं, बाकी सबके हाथ तो खून से सने हैं। साजिश की अमानत ने, ब्लैकमेल किया अमानत ने, उसका कुछ नहीं। उनका खून खून, हमारा खून पानी। आखिर तंग आकर मैंने राय साहब को सच बता ही दिया। और फिर एक दिन,
आ गई तू। ये तो खाली है।
जानती हूं
झनकार, मेरे साथ खेलना ही खेलना। जानती है ना मैं क्या कर सकती
आज मैं यहां आई हूं, यही काफी है।
हूँ।
और आज से मैं तुम्हें एक पैसा नहीं देने वाली हूं।
क्या?
क्यों? मैं फंस जाऊंगी। ये सब कहाँ से आएगा? हाँ? तुझे मेरी दोस्ती का वास्ता।
तुम्हें पीने की आदत हो चुकी है, संभालो अपने आप को। जब धौंस नहीं चली तो दोस्ती का वास्ता देने लगी, पर मैं तंग आ चुकी थी उस रोज रोज की ब्लैकमेल से। हम सब का इतिहास है जिसमें सच झूठ थोड़ा थोड़ा मिला हुआ है, पर मैं उन लोगों से बेहतर हूं जिनकी रीढ़ की हड्डी में और गुलाब की डाली में फर्क नहीं होता। काश मेरी अमानत के साथ ये सब नहीं हुआ होता। I really miss her.
हमें आपसे बात करनी थी।
कहो।
हमें पुलिस स्टेशन बुलाया गया था।
अपनी जिंदगी में पहली बार पुलिस स्टेशन देखा है। वहां हमें समझ ना आए वो क्या बोल रहे थे। वो तो अच्छा हुआ कि बटलर साहब हमारे साथ थे, वो उनके साथ कानाफूसी कर रहे थे। या खुदा, जो दिखाए वो कम है।
इस मुल्क में हमारे हाथ में ज्यादा कुछ नहीं है, मगर कोई फिक्र की बात नहीं।
लेकिन हुजूर सवाल यह है कि हम ही से क्यों, आप लोगों से क्यों नहीं पूछ रहे वो लोग सवाल?
जब किसी ने कुछ नहीं किया तो होगा भी कुछ नहीं। वैसे भी मदन यहाँ स्कॉटलैंड यार्ड के साथ जुड़ा हुआ है। जो काम पुलिस नहीं कर रही है वो काम मदन कर रहा है। ये देविका ने किस लड़के के साथ रिश्ता बना लिया है?
तो आप देविका को क्यों नहीं समझाते? आखिर आप उसे अपनी बेटी मानते हैं। हुजूर, इस लड़के का कुछ कीजिए। तराना जी से तो बच जाता है क्योंकि रघुबीर का भतीजा है ना, लेकिन अमानत से इसका 36 का आंकड़ा था।
देखिए हुजूर, वैसे सोचने की बात तो ये है कि आखिर इसका चाकू अमानत जी के पास पहुंचा कैसे, जबकि वो तो खुद चलने के काबिल भी नहीं थी।
रोशनी सुबह की तेरी याद लाती है, जो हर रात ख्वाब में बदल जाती है। रोक रखी है नदी इन आंखों में, जिक्र तेरा होते ही बही जाती है।
बहुत खूब।
सीधा दिल को छूती है।
जी।
वो कहती थी, मैं लिखती थी, हर घड़ी हर लम्हा साथ था हमारा।
कितना वीरान, खालीपन महसूस हो रहा है। आखिर जितनी जरूरत मछली को पानी की होती है, उतनी ही पानी को मछली की होती है ना।
यकीनन आप दोनों का प्यार तो एक मिसाल है तराना जी। कमाल की बात तो ये है कि इतने बरसों में भी उन्होंने आपको छोड़कर खुद की जिंदगी शुरू करने की बात भी नहीं की।
इस बात की हैरानी तो मुझे भी होती है। अच्छी खासी जिंदगी जी सकती थी वो, शादी कर सकती थी, शौहर होता, बच्चे, लेकिन नहीं, मेरे साथ रही। उसकी कई चीजें तो मुझे समझ में नहीं आई, जैसे उसके दोस्त झनकार। अगर ऐसे दोस्त हो तो दुश्मनों की जरूरत नहीं।
आपसे बेहतर उन्हें कौन जान सकता है। तराना जी, आपको लगता है वो कभी खुदकुशी कर सकती थी?
कभी नहीं। उसमें जीने की ललक थी। मैं तो हमेशा स्टूडियो में मशरूफ रही, वही सारा घर संभालती, सब कुछ देखती। ये तस्वीर मैंने खींची, सोचा उसकी किताब छपवा दूं। कत्र ने।
जी।
कैसा है? तस्वीरें कैसी हैं?
बहुत खूबसूरत।
हाँ, खूबसूरत शायरी कहा करती थी। भगवान ने जो उसे फन दिया, उसने उसकी कदर ही नहीं की। पढ़ी लिखी नहीं थी ना, हमेशा मेरी तरह एक्ट्रेस बनना चाहा। बन सकती थी अगर मैं चाहती तो, लेकिन मैं क्यों चाहूं? एक एक्ट्रेस दूसरी एक्ट्रेस की मदद कैसे कर सकती है, चाहे वो उसकी बहन क्यों ना हो।
ये दौरे उन्हें कब से पड़ने लगे?
दौरे कुछ 5 साल पहले, 4 साल पहले मुझे याद है, सिटी क्लब मेरा सम्मान करना चाहता था। उन्होंने एक अवार्ड फंक्शन का आयोजन किया, पर वो गलती से अमानत को न्योता देना भूल गए। उस रात।
मत जाओ ना तराना, तुम कोई गली कूचे की नहीं, इस मुल्क की मशहूर अदाकारा हो। तुम्हें कोई ऐरा गैरा अवार्ड नहीं लेना चाहिए। लोग हमारी इज्जत तब करते हैं जब हम अपनी इज्जत खुद करते हैं। मत जाओ ना।
तू आराम कर।
तराना मत जा, तराना मत जा, तराना, तराना मत जा, तराना, तराना मत।
अमानत, अमानत, अमानत।
करीब 1 घंटे के बाद जब अमानत सो गई और मैं जाने लगी तो मेरा ध्यान दवाई की ओर गया। मैंने देखा जल्दी जल्दी में मैंने उसे गलत दवा दे दी थी, पेट दर्द की दवा, और उससे वो ठीक हो गई। मैंने घबराकर डॉक्टर को फोन किया। उस दिन मुझे पता चला अमानत को कोई बीमारी नहीं थी, ये सब एक नाटक था। उसे सिर्फ मीठी गोलियां यानी प्लेसिबो दी जाती थी।
उस रात मैं अवार्ड फंक्शन नहीं जा सकी।
इस उम्र में ताक झाक ठीक नहीं है तुम्हारे लिए। कहाँ पहुंचना चाहती हो?
मैं कहीं भी पहुंचूं, तुम जरूर जेल पहुंचोगे।
तराना जी की भोलेपन का फायदा उठा रही हो तुम।
और तुम्हें और तुम्हारे इरादों को अमानत ने खूब पहचाना है, और शायद इसीलिए तुम।
क्या बोल रही हो? चलो यहां से।
Yes, Sergeant Williams, please. Thank you. Hello. Yes, sir, this is Madan here. I have been talking to them, but no conclusions yet. Keep me posted. Thank you. Good morning.
Good morning.
खेल में मुकाबला ना हो तो मजा नहीं आता है।
अगर हमें कोई मुकाबला करने वाला मिल जाए तो खेल हम यूं ही हार जाए।
Good shot.
Thank you. वो देख रहे हो, बिल्कुल नीक साफ दूध की धुली हुई लगती है ना, मगर उसके नीचे एक डरी हुई सहमी हुई तराना है जो हर सुबह उठकर सच्चाई का सामना करती है। और अब वो भी जानती है कि वो 20 बरस पहले वाली तराना नहीं रही। शायद इसका एहसास उसे बॉम्बे में ही हो गया था, इसलिए यहाँ भागकर चली आई। खुद से कहाँ भागेगी? दुनिया को दिखाने वाला एक रूप और असली में दूसरा। उफ, दम घुटता है मेरा यहाँ। हाँ। क्या लगता है कब तक निकल पाएंगे हम इस जगह से?
कहना मुश्किल है।
अमानत को तो छुटकारा मिल गया,
छुटकारा,
देखते हैं हमारे नसीब कब जागते हैं।
छुटकारा, खुद का घर, बेटी, बहन और
कमी सिर्फ चीजों की नहीं होती है। ये सब तुम जो गिना रहे हो उसमें उसका क्या था? अमानत का दर्द तो सिर्फ मैं ही समझ सकती थी।
आप उनके दर्द के बारे में क्या जानती थी?
उसका दर्द भी वहीं से आया जहां से मेरा। वो राय साहब से प्यार करती थी और राय साहब ने उसे दूध में से मक्खी की तरह निकाल कर फेंक दिया। उसका बस चलता तो राय साहब
का कत्ल कर देते। और आप?
कत्ल तो मैं भी कर सकती हूँ, लेकिन सिर्फ और सिर्फ तराना का। वैसे अमानत ने तो खुदकुशी की है ना,
पर मैं यूं ही सोच रहा था कि ये कत्ल होता
तो करने वाले कई हैं यहाँ।
मसलन
चमकने वाली हर चीज सोना नहीं होती मेरी जान। जो दिखाई दे रहा है ना, सच यकीनन उससे कहीं ज्यादा है। देविका को गोद लेने के 6 महीने पहले तराना कहीं गायब हो चुकी थी और जब वो लौटी तो बच्ची के साथ। इस बच्ची का राज। लेकिन एक दिन मैंने अमानत और तराना को लड़ते हुए देखा था। <laughs> ओके देविका, मेरे साथ खेलोगी?
चली जा, निकल जा तू, निकल जा।
मैं हूं कौन? तुम्हारी बेदाम नौकरानी। तुम्हारे सब पाप हमेशा छुपा के रखे मैंने। किसी दिन मुंह खोल दिया ना तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं होगी, समझी? सबके सामने सच आ ही जाना चाहिए, सबसे पहले देविका के सामने।
उसे पीछे मत ला, वो हमारी बच्ची है।
हमारी हमारी नहीं है, तेरी है, तेरी बच्ची है। अपने इस दिल में मैंने एक राज छुपा के रखा हुआ है। कभी किसी को पता चल गया ना तो तराना तराना नहीं रहेगी। क्या हो गया मेरी बच्ची को? क्या हो गया? गुड़िया टूट गई। छोटी माँ के होते हुए गुड़िया टूटेगी ही नहीं। अब भी ठीक कर देते। चल,
कुछ तो था जो अमानत जानती थी और जिससे तराना बंधी हुई थी।
आपने जानने की कोशिश नहीं की?
की थी, बहुत कोशिश की थी, लेकिन हासिल कुछ नहीं हुआ। एक बार किसी झगड़े में तराना ने सचमुच अमानत को घर से बाहर निकाल दिया और फिर मैंने उसे पनाह दी।
किधर जाऊं?
सब ठीक हो जाएगा अमानत, सब ठीक हो जाएगा।
कुछ ठीक नहीं होगा।
तभी मैंने उसे बहुत पूछने की कोशिश की थी, मगर फिर भी उसने मुझे कुछ नहीं बताया।
फिर
फिर
अमानत जी घर कैसे आई?
वो तराना उसे खुद लेने आई थी। ड्रामेबाज।
मेरी बहन।
हम सब एक दूसरे के राज और झूठ से बंधे हुए हैं। सवालों के जवाब ना ही कोई मांग रहा था और ना ही कोई देना चाहता था। और आज बेचारी अमानत हमारे बीच नहीं रही।
Excuse me, sir, there's a phone call for you.
Right, I'll be there. Thank you.
शायद अब हमारी उलझनें सुलझ जाएं और आप घर जा सकें। Excuse me, hello, yes, हाँ, yes, thank you.
Police का फोन था, बॉडी कब मिलेगी?
पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक अमानत जी का कत्ल हुआ है।
क्या? चुप हो जा बेटी।
हाँ राय साहब,
देविका भी बच्ची है, उसकी जिंदगी से दूर रहो।
मैंने ऐसा कुछ नहीं किया जिससे किसी को ठेस पहुंचे।
सबकी जिंदगी में दखल अंदाजी करते हो और कहते हो कि कुछ नहीं किया,
मैंने किसी की जिंदगी में दखल अंदाजी नहीं किया राय साहब।
तो फिर क्यों हर आदमी तुम्हें अपनी किस्से कहानियां सुना रहा है? क्या लगते हो तुम इन सबके?
कुछ नहीं लगता, कुछ भी नहीं। एक अजनबी हूं, शायद इसलिए बात करने में आसानी हो जाती है। राय साहब, जहां तक बात रही देविका की, तो क्या मैं पूछ सकता हूं इससे आपको क्या फर्क पड़ता है?
वो मेरी बेटी जैसी है।
जैसी है? हाँ?
Whoever has done this, it is extremely sad. Imagine if it is one of us.
अभी भी, अभी भी यकीन नहीं होता कि कोई अमानत का कत्ल कर सकता है।
और उसकी खुदकुशी पर होता है?
होता तो नहीं है।
पोस्टमार्टम की रिपोर्ट कहती है कि कत्ल नस कटने से पहले हुआ था।
पहले पहले कैसे?
हे भगवान, अब हमसे भी सवालात पूछे जाएंगे।
तराना, तुम फिक्र मत करो, हम सब तुम्हारे साथ हैं।
हाँ, हर बार मैं सोचती हूँ मैं इस घर में कभी नहीं आऊंगी। काश मैं अपने दिल की सुनती। तुम्हारी वजह से मुझे यहाँ आना पड़ता है। पता नहीं कौन सा खजाना गड़ा पड़ा है यहाँ पर, या फिर सरखाब के पंख लगे हैं। क्यों निगम, क्या है यहाँ? हाँ, क्या है इस औरत में जो 20 साल से हम, क्यों मैंने ऐसा कुछ कह दिया जिससे आपकी तराना के दिल को ठेस पहुंचेगी?
प्लीज।
किसी को ये दिन देखना नहीं पड़ता अगर आपने दोनों बहनों में से किसी एक को।
क्या बक रही हो तुम?
सच कह रही हूँ राय साहब, प्यार किया तराना से और अमानत से।
किसी पर इल्जाम लगाने से पहले अपने अपने गिरेबान में झांक कर देखो।
इश्क और जंग में सब जायज है राय साहब, और मैंने जो किया अगर ना करती तो मैं भी अमानत की तरह। मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ राय साहब।
वाह जनकार वाह, कम से कम तुम्हें तो लगता है कि तुम सच बोल रही हो।
ये सच है निगम, मैं सचमुच राय साहब से बहुत।
हम बोल रहे हैं कि यहाँ बच्चे भी हैं।
तो वक्त आ गया है कि बच्चे भी ये जान ले कि उनके बड़े कितने छोटे हैं। देविका को भी सच पता चल जाए तो ही अच्छा है।
सच? क्या है सच? क्या है सच? तुम होती कौन हो? क्या हक है तुम्हें हमारी जिंदगी में दखल देने का? मेरी बेटी से दूर रहो। वो पहले से परेशान है। इसकी छोटी माँ।
छोटी माँ जिसके खून के इल्जाम में इससे भी सवाल पूछे जाएंगे।
For God's sake, please, please. और वैसे हम उस शख्स की बात क्यों नहीं कर रहे जिसके कदम इस घर में पड़ते ही कत्ल हुआ है?
कर सकते हैं, आप मुझ पर भी शक कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी एक उंगली मेरी तरफ उठेगी तो चार उंगलियों का इशारा आपकी तरफ भी होगा। आप इतने बौखलाए हुए क्यों हैं? बस 2 घंटे में मुजरिम हमारे सामने आ ही जाएगा।
2 घंटे में? मगर तुम्हें कैसे मालूम है कि मुजरिम 2 घंटे में हमारे सामने होगा?
मेहमान हो, अपने हद में रहो।
ये मदन को बीच में क्यों घसीटा जा रहा है? इनका इन सबसे क्या लेना देना? वो खून क्यों करेंगे? उसकी और आपकी मुलाकात सिर्फ 2 दिन की है। आप कर सकते हैं खून, आप कर सकते हैं, आप और मैं भी। पर जिसका कुछ लेना देना नहीं, जिसका कोई रिश्ता ही नहीं,
मेरी छोटी माँ का कत्ल हुआ है और शक उन पर है जो मुझे सबसे अजीज है।
बच्चे अंदर जाओ, अंदर जाओ।
ये सब क्या हो रहा है? मेरे तो समझ में कुछ नहीं आ रहा। हम सच से क्यों भाग रहे हैं? मदन, तुम क्या सोचते हो इस बारे में?
मैं सोचता हूं कि कितनी अजीब बात है, अगर हमारी वजह से किसी को चोट आ जाए, दुख हो, किसी को चाटा मार दें तो माफी मांग सकते हैं, बात कर सकते हैं, जख्मों का भी इलाज हो सकता है। लेकिन मौत एक अंत है और बात कानून तक जा पहुंचती है।
माफ कीजिएगा मदन जी, आपका फोन।
हो सकता है खूनी बाहर का हो।
मुझे भी लगता है।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
क्यों नहीं हो सकता?
हो सकता कोई बाहर से आया हो और उसने।
नहीं तो खून पहले खुदकुशी क्यों लगता? मतलब किसी ने पहले कत्ल को प्लान किया और उसके बाद उसे ढकने की कोशिश की है।
बिल्कुल ठीक कहा है निगम साहब, लेकिन जिसने भी किया है, किया बहुत ही बचकाने तरीके से है।
मतलब?
मतलब कि मुजरिम इसी कमरे में है।
कौन है? साफ साफ बताओ मदन, क्या बात है?
तराना जी, मैंने आपसे कहा था ना, मेरी दिलचस्पी उस जहर में है जो इंसान में भरा हुआ है। हिम्मत, डर, कमजोरी, आदमी इन सबको मिलाकर बना है।
तुम बात को उलझा रहे हो मदन।
मैं फैसला नहीं कर पा रहा हूं कि मैं कैसे बताऊं। तराना जी, आपने कल रात मुझे कुछ तस्वीरें दिखाई थी।
हाँ, तो उसमें क्या खास बात है?
उसमें से एक तस्वीर में अमानत जी कुछ लिख रही थी।
लिख नहीं रही थी, लिखने का पोस्ट कर रही थी वो।
मुझे तभी पता चला था कि अमानत जी बाएं हाथ का इस्तेमाल करती थी।
हाँ तो
अमानत जी की बाएं हाथ की ही नस कटी थी। अगर अमानत जी ने खुद ही नस काटी होती तो बाएं हाथ की नहीं, दाएं हाथ की नस कटी होती।
यानी किसी ने अमानत के हाथ की नस काट के कत्ल किया था। अमानत, सिर्फ जिंदगी ने नहीं, मौत ने भी तेरे साथ बेरहमी की। और मैं ये सोचता रहा कि ये सब झूठ है। तो फिर वो खुदकुशी का नोट किसने लिखा? वो लिखावट तो अमानत की थी।
यही सवाल पुलिस भी कर रही है और अगर मैं चाहूं तो जवाब भी दे सकता हूं लेकिन मैं नहीं चाहता कि इस घर की इज्जत पर आ जाए।
तो?
मैं चाहता हूं कि खूनी खुद ही कबूल करे।
पर मुजरिम है कौन?
वही इंसान जिसने अमानत जी की ज्यादातर नज्में लिखी।
ए, तराना जी पे इल्जाम लगा रहा है, तेरी ये जुर्रत कैसे हुई?
ठहरो रघुबीर, कब तक छुपाऊंगी मैं? मैं क्या करती राय साहब, उस रात मैं लिखते लिखते सो गई थी। अचानक नींद खुली तो सोचा अमानत को देखे आऊं।
नाटक मैं करती हूँ? हाँ, नाटक मैं करती हूँ? नाटक करना तेरा पेशा है।
मेरा पेशा है? मेरे जन्मदिन पर नाटक करना जरूरी था तुझे? हाँ?
आज मैं तेरा पर्दाफाश करूंगी।
हाँ, क्या कर लेगी? क्या कर लेगी तू?
मैं क्या करूंगी?
हाँ।
मैं सबको चिल्ला चिल्ला के बताऊंगी।
क्या बताएगी तू? हाँ?
क्या बताएगी तू? मैं बताऊंगी तराना क्या है।
लेकिन मैं उसे मारना नहीं चाहती थी, सिर्फ चिल्लाने से रोकना चाहती थी।
तराना जी, दूसरा कौन था? कहाँ जा रहे हैं राय साहब? सच का सामना करने की हिम्मत रखिए। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट कहती है तराना जी कि उंगलियों के निशान दो लोगों के थे और चाकू रणवीर का था। दूसरा कौन था?
तू बताएगा मुझे? इतनी हिम्मत तेरी? जा जाके बुला उसे, बताती हूँ तुम दोनों की सच्चाई क्या, सबको बताती हूँ। जा जा उसे बुला, जा।
क्या नाटक कर रही है? क्या नाटक कर रही है? मेरे जन्मदिन पर नाटक करना जरूरी है तुझे?
मैं नाटक करती हूँ?
हाँ,
नाटक करना तेरा पेशा है और इसका सब सच्चाई बताऊंगी और सबके सामने।
क्या बताएगी, क्या बताएगी तू?
कब से जो बैठी हूँ, कब से जो बैठी हूँ, तुम दोनों का बता दूंगी सबको, इस घर की सच्चाई के सब बता दूंगी।
सॉरी, चुप कर, चुप कर, चुप कर। अमानत,
हम उन्हें जान से नहीं मारना चाहते थे, बाकी तो आप सब जानते हैं।
पर वो क्या बात थी जो अमानत बताना चाहती थी और तुम छुपाना? वो बात
नहीं नहीं तराना जी,
नहीं, अब और नहीं। तुमने मुझसे पूछा था ना मदन कि मैंने एक्टिंग छोड़ दी क्या? मैंने एक्टिंग कभी नहीं छोड़ी। 20 साल पहले ये नाटक शुरू हुआ और आज उस पर से मैं पर्दा गिराने जा रही हूँ। देविका को मैंने गोद नहीं लिया, वो मेरी बेटी है और उसके पिता राय साहब नहीं है। तुम्हें इसी बात का शक था ना? दरअसल मैंने राय साहब को कभी नहीं चाहा, न ही निगम को। अगर चाहा तो सिर्फ देविका के पिता को, जिनसे मैं सच्चा प्यार करती हूँ, दिलो जान से प्यार करती हूँ।
एक वही है जिनमें मुझे अपनापन लगा, बाकी सब रिश्तों की बुनियाद मेरा पेशा था। सिर्फ उन्हीं से मैं रूहानी तौर पे जुड़ पाई। तवायफ की ये बेटी अपना तबका नहीं बदल सकी।
तवायफ की बेटी?
शायद उनसे नाता जोड़ने की वजह यही थी कि जिन गलियों से गुजरकर मैं निकली थी, उन्हीं बदनाम गलियों में उनका पता मिलता है। मेरी और अमानत की माँ तो एक थी, लेकिन पिता अलग अलग। इसलिए अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा रिश्ता जोड़ते वक्त मैंने अपने दिल की सुनी और उनके साथ सब कुछ के बावजूद एक ही छत के नीचे रही। रघुवीर जी, यहाँ आइए।
आप सब ने मुझसे सच कहा है, लेकिन कहीं ना कहीं उस पर आपके नजरिए का पर्दा गिर गया। अमानत जी की मौत वैसे नहीं हुई जैसा आप सब समझ रहे हैं। उनकी मौत उससे कुछ वक्त पहले जब झगड़ा चल रहा था और आप उन्हें चिल्लाने से रोक रही थी, उस वक्त दिल की धड़कन रुक जाने की वजह से हुई थी, कार्डियक अरेस्ट से, ना कि दम घुट जाने की वजह से। अगर आप उसी वक्त चिल्लाती, बता देती तो इसे महज एक हादसा समझा जाता, लेकिन आपने अमानत जी के हाथ की नस काट कर उसे ढकने की कोशिश की, जो एक गुनाह है। और अब बात कानून तक जा पहुंची है। अब मेरी आप दोनों से दरख्वास्त है कि इससे पहले कि पुलिस आए, आप जाकर ये सब बातें सच सच देविका को बता दें।
क्या नाटक कर रही है? क्या नाटक कर रही है? मेरे जन्मदिन पर नाटक करना जरूरी है तुझे?
नाटक करना तेरा पेशा है और इसका तुम दोनों की सच्चाई मैं सबको बताऊंगी।
क्या बताएगी?
क्या बताऊंगी?
क्या बताएगी तू?
बहुत सह लिया मैंने, चीख चीख के बताऊंगी सबको कि सच्चाई क्या है। चुप नहीं रहूंगी मैं, सबको बताऊंगी।
तू अभी तक मरी नहीं, जिंदा है तू?